हेलो जय हिंद फ्रेंड्स, आज हम H P S S C development officer sericulture का previous year question paper discuss करने जा रहे हैं। आज हम इसमें HP Gk का पोर्शन कवर करेंगे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। हमारा 121 क्वेश्चन है, who was the founder member of Himalayan Riyasati Prajamandal? हिमालयी रियासती प्रजामंडल का संस्थापक सदस्य कौन था? Bhagmal Sontha, JP Baggi, LC Prarthi या option number D SP Baggi. तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number A Bhagmal Sontha. अगर दोस्तों हम हिमालयी रियासती प्रजामंडल की बात करें तो इसे शिमला हिल स्टेट रियासती प्रजामंडल के नाम से भी जाना जाता है। अगर हम इसकी स्थापना की बात करें तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ उनतालीस में बुशहर के पंडित पदमदेव पदमदेव और जुब्बल के भगमल सोंठा ने की थी। इसके बाद दोस्तों हमारा 122 क्वेश्चन है, Bala Sundari temple is located in which district of HP? Himachal Pradesh के किस जिले में बाला सुंदरी मंदिर स्थित है? मंडी, कुल्लू, किन्नौर या सिरमौर? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी सिरमौर। अगर दोस्तों हम बाला सुंदरी मंदिर की बात करें तो यह सिरमौर जिले के त्रिलोकपुर नामक स्थान पर स्थित है। इसे त्रिलोकपुर मंदिर के नाम से भी जाना जाता है। इस मंदिर का निर्माण पंद्रह सौ तिहत्तर में दीप प्रकाश ने करवाया था। अगर हम माता बाला सुंदरी की बात करें तो उन्हें चौरासी घंटी वाली देवी के नाम से भी जाना जाता है। तो दोस्तों अब हम सिरमौर के कुछ इम्पोर्टेंट मंदिरों की जो है बात कर लेते हैं। सिरमौर में जो है कुछ इंपॉर्टेंट मंदिर है, उनमें से एक है गायत्री मंदिर, जगन्नाथ मंदिर, शिरगुल मंदिर, रानीताल मंदिर और कटासन मंदिर। आपने दोस्तों ये मंदिर जो है याद कर लेने हैं क्योंकि ये कई बार एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। इसके बाद दोस्तों हमारा 123 क्वेश्चन है, Guitar festival is is celebrated in which district of HP? Himachal Pradesh के किस जिले में गुइटर त्यौहार मनाया जाता है? सोलन, शिमला, ऊना या लाहौल स्पीति? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी लाहौल स्पीति। अगर दोस्तों हम लाहौल स्पीति के कुछ इंपॉर्टेंट मंदिरों की बात कर लें तो उसमें सबसे पहले नंबर पर आता है हल्दा या लोसर उत्सव। यह जो है लाहौल स्पीति का बहुत ही इंपॉर्टेंट और फेमस फेस्टिवल है। यह त्यौहार जो है लाहौल स्पीति में नववर्ष के रूप में मनाया जाता है, जो कि दिवाली की तरह ही मनाया जाता है। इसके बाद दूसरा इम्पोर्टेंट फेस्टिवल है लाहौल स्पीति का पोरी मेला। इसे जो है त्रिलोकपुर मेले के नाम से भी जाना जाता है। यह मेला जो है अगस्त महीने में त्रिलोकपुर मंदिर में लगता है, जहां शुद्ध घी का दीपक जो है पूरे वर्ष जलता है। इसके बाद दो और इम्पोर्टेंट फेस्टिवल हैं, लाहौल स्पीति के शिशु मेला और लदराचा मेला। शिशु मेला जो है लाहौल स्पीति का कई बार एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि शिशु मेला हिमाचल प्रदेश के किस जिले में लगता है, तो यह एक इम्पोर्टेंट फेस्टिवल है लाहौल स्पीति का। इसके बाद हमारा 124 क्वेश्चन है, Sui fair festival in which district of HP. Himachal Pradesh के किस जिले में सुई मेला मनाया जाता है? बिलासपुर, हमीरपुर, चंबा या कांगड़ा। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी चंबा। अगर दोस्तों हम सुई मेले की बात करें तो साहिल बर्मन की पत्नी रानी नैना देवी की राज्य में पानी की आपूर्ति के लिए बलिदान देने देने पर यह मेला प्रतीक के रूप में मनाया जाता है। सुई मेला साहिल वर्मन के द्वारा सबसे पहले जो शुरू किया था। यह अप्रैल महीने में लगता है। कई बार एग्जाम में यह क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि चंबा जिले का ऐसा कौन सा मेला है जो केवल बच्चों और महिलाओं के द्वारा मनाया जाता है, तो दोस्तों वो है मिंजर, वो है सुई मेला। अगर दोस्तों हम चंबा जिले के एक और इम्पोर्टेंट फेस्टिवल की बात करें तो वो है मिंजर मेला। अगर दोस्तों हम मिंजर मेले की बात करें तो मिंजर मेला साहिल वर्मन के द्वारा शुरू किया गया था और यह अगस्त महीने में लगता है। यह एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर का मेला है जो चंबा के चौगान में लगता है। इस मेले को जो है राजा प्रताप वर्मन के द्वारा कांगड़ा शासक पर विजय का प्रतीक भी माना जाता है। इसके बाद दोस्तों हमारा 125 क्वेश्चन है, Chohara is a folk dance of which district of HP. Chohara Himachal Pradesh के किस जिले का लोक नृत्य है? शिमला, मंडी, सिरमौर या कांगड़ा। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए शिमला। इसके बाद दोस्तों हमारा 126 क्वेश्चन है, किन्नर देश पुस्तक के लेखक हैं राहुल सांकृत्यायन, डी एन मजूमदार, देवराज शर्मा या राम राहुल। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा राहुल सांकृत्यायन। इनकी एक और भी प्रसिद्ध पुस्तक है जिसे जो है हिमालय परिचय के नाम से जाना जाता है। अगर हम दोस्तों देवराज शर्मा की प्रसिद्ध पुस्तक की बात करें तो उनकी सबसे प्रसिद्ध पुस्तक हिमाचल अतीत वर्तमान और भविष्य की झलक है। अगर हम डी एम मजूम डी एन मजूमदार की बात करें तो उनकी सबसे प्रसिद्ध पुस्तक हिमालयन पोलेंड्री है। इस अगर हम राम राहुल की बात करें तो इनकी प्रसिद्ध पुस्तक जो है हिमालयन बॉर्डरलैंड है। इसके बाद दोस्तों हमारा 127 क्वेश्चन है, Swan river integrated waste management project was launch launched in which year. Swan नदी एकीकरण जल विभाजन प्रबंधन परियोजना किस वर्ष लॉन्च हुई थी? 2002, 2004, 2006 या 2008। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 2006। अगर हम दोस्तों स्वान नदी की बात करें तो यह एक यह जो है सतलुज नदी की जो है एक सहायक नदी है और यह जो है ऊना जिले में बहती है। इसके बाद दोस्तों हमारा 128 क्वेश्चन है, first vice chancellor of HP.
हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय के प्रथम उपकुलपति कौन थे? Doctor H R Kalia, doctor K R Singh, doctor M R Thakur, doctor B R Sharma. तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B doctor R K Singh, जिनका पूरा नाम जो है रामकरण सिंह था। इसके बाद दोस्तों हमारा 129 क्वेश्चन है, गोविंद सागर जल भंडार की लंबाई है। The length of Govind Govind Sagar rivers is 88 kilometre, 96 kilometre, 104 kilometre या 110 किलोमीटर। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए 88 किलोमीटर। अगर दोस्तों हम गोविंद सागर झील की बात करें तो यह हिमाचल प्रदेश की बिलासपुर जिले में स्थित है और यह झील जो है सतलुज नदी सतलुज नदी पर बनाई गई है। गोविंद सागर जो है हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी जो है मानव निर्मित झील है। इस पर जो है भाखड़ा बांध भी बनाया गया है जो कि 226 मीटर ऊंचा है और इस इसका निर्माण उन्नीस में किया गया था भाखड़ा बांध का। इसके बाद दोस्तों हमारा 130 क्वेश्चन है, पूर्ववर्ती पटियाला राज्य की ग्रीष्मकालीन राजधानी कौन सी थी? चैल, कसौली, नाहन या रामपुर? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए चैल। इसके बाद दोस्तों हमारा 131 क्वेश्चन है, HP state museum build was called HP state museum HP state museum building was called Himachal Pradesh राज्य संग्रहालय भवन को क्या कहते हैं? व्हाइट हाउस, पीटरहॉफ, इनवेरोम या एडवांस स्टडी। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा इनवेरोम। अगर दोस्तों हम हिमाचल प्रदेश राज्य संग्रहालय की बात करें तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौहत्तर में हुई थी। इसके बाद दोस्तों हमारा 132 क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश राष्ट्रीय उद्यानों की कुल संख्या कितनी है? Total number of national park in HP, एक, दो, तीन या चार। तो दोस्तों इसमें अगर हम हिमाचल प्रदेश के जो है नेशनल पार्क की बात करें, हिमाचल प्रदेश में जो है पांच नेशनल पार्क हैं, जिसमें पहला ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क, दूसरा पिन घाटी नेशनल पार्क, तीसरा खीरगंगा नेशनल पार्क, चौथा इंद्रकिला नेशनल पार्क और पांचवा पांचवा Simbalbara national park. Simbalbara national park Himachal Pradesh का सबसे छोटा नेशनल पार्क है जो कि सताईस किलोमीटर है। अगर हम सबसे बड़े नेशनल पार्क की बात करें तो great Himalayan national park Himachal Pradesh का सबसे बड़ा नेशनल पार्क है जो सात सौ चौवन किलोमीटर है और यह हिमाचल प्रदेश के कुल्लू जिले में स्थित है। अगर हम दोस्तों हिमाचल प्रदेश के जो है प्राकृतिक पार्कों की बात करें तो हिमाचल प्रदेश में तीन प्राकृतिक पार्क हैं। पहला कुफरी कुफरी शिमला में, दूसरा मनाली शरणस्थली और तीसरा जो है गोपालपुर अभ्यारण्य गोपालपुर अभ्यारण्य कांगड़ा। हिमाचल प्रदेश में जो है तीन जो है प्राकृतिक पार्क हैं।
इसके बाद दोस्तों हमारा 133 क्वेश्चन है, Hop cultivation was started in which valley of Himachal Pradesh? उछाल कृषि की शुरुआत हिमाचल प्रदेश की किस घाटी में की गई थी? कुनिहार घाटी, वल्ल घाटी, कियारदादून घाटी या लाहौल घाटी? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा लाहौल घाटी। अगर दोस्तों हम लाहौल घाटी की बात करें तो लाहौल घाटी हिमाचल प्रदेश की सबसे ऊंची घाटी है। इस घाटी की जो है समुद्र तल से ऊंचाई तीन हज़ार से पैंसठ सौ मीटर के बीच है। चंद्रा और भागा घाटी जो है लाहौल घाटी की प्रमुख नदियां हैं। अगर दोस्तों हम भागा घाटी की बात करें तो भागा घाटी को रंगोली घाटी भी कहा जाता है। इसके बाद अगर दोस्तों हम कियारदा दून घाटी की बात करें तो कियारदा दून घाटी को जो है पोंटा घाटी के नाम से भी जाना जाता है और यह हिमाचल प्रदेश के जो है सिरमौर जिले में स्थित है। अगर दोस्तों हम वल्ल घाटी की बात करें तो वल्ल घाटी हिमाचल प्रदेश की सबसे उपजाऊ घाटी है। इसका निर-, इसका निर्माण उन्नीस सौ बासठ में भारत जर्मन कृषि परियोजना के द्वारा जो है इस घाटी का जो है अत्यधिक विकास किया गया था। अगर दोस्तों हम कुनिहार घाटी की बात करें तो कुनिहार घाटी हिमाचल प्रदेश के सोलन जिले में स्थित है। इसके बाद दोस्तों हमारा 134 क्वेश्चन है, क्योथल राजसी राज्य की स्थापना इनमें से किसके द्वारा की गई थी? वीरसेन के द्वारा, गिरिसेन के द्वारा, बहुसेन के द्वारा या अजबर सेन के द्वारा? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा गिरिसेन के द्वारा। गिरिसेन के द्वारा जो है क्योथल राज्य की स्थापना जो है बारह सौ ग्यारह ईस्वी में की गई थी। इसके बाद दोस्तों हमारा 135 क्वेश्चन है, रावी नदी का वैदिक नाम था। ऑप्शन दिए गए हैं पुरुषुनी, अस्कनी, अर्जाकिया या कलिंदी। तो दोस्तों इसका जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए पुरुषुनी। अगर दोस्तों हम रावी नदी के जो है सांस्कृतिक नाम की बात करें तो रावी नदी का सांस्कृतिक नाम जो है इरावती था। अगर हम रावी नदी के उद्गम की बात करें तो रावी नदी का उद्गम जो है बड़ा बंगाल कांगड़ा से होता है। अगर हम इसकी सहायक नदियों की नदियों की बात करें तो इसकी सहायक नदी बहंदल, ततंगरी, छतरानी, सियूल, साल, बुढ़िल, बलजेड़ी व चिरचिंड है। जो दोस्तों आपने याद रखनी क्योंकि ये काफ़ी बार एग्जाम में पूछी पूछ ली जाती हैं। अगर दोस्तों हम रावी नदी की हिमाचल प्रदेश में कुल लंबाई की बात करें तो इसकी कुल लंबाई हिमाचल प्रदेश में एक सौ अट्ठावन किलोमीटर है। अगर दोस्तों हम अस्कनी की बात करें तो अस्कनी जो है चिनाब नदी का वैदिक नाम है। अगर हम अर्जिकिया की बात करें तो अर्जिकिया जो है व्यास नदी का जो है वैदिक नाम है। अगर हम कलिंदी की बात करें तो कलिंदी जो है यमुना का वैदिक नाम है।
तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो जय हिंद, बाय।